भारत मतकी इनकलाब इनकलाब वन्दे वन्दे मुझे कुछ लोग कहते थे कि ग्रेटर कैलाश में सभा नहीं हो सकती मैं आप सब लोगों का शुक्र गुजार हूं इतनी ठंड में रात के टाइम पे आप अपने अपने घरों से निकल के आए हैं और इतनी बड़ी मात्रा में इतनी बड़ी संख्या में आज आप सब लोग हमारे समर्थन के लिए हमारा उत्सा बढ़ाने के लिए हैं इकठे हुए हैं इसके लिए मैं आप लोगों का शुक्र गुजारू तहे दिन से आपका शुक्रिया करता हूँ आप सब लोगों को मेरा नमशकार सब को मेरा प्रणाम दोस्तों पांच साल पूरे हुए बहुत मेहनत की हमने पांच साल रात दिन खूब लगन से काम किया खूब इमानदारी से काम किया स्कूल अच्छे करे अस्पताल अच्छे करे बिजली, पानी, सडक, नाली, गली सीसी टीवी, कैमरे देंगू, खूब सारे काम करे हैं जी? शुक्रिया एक परिवार का एक बड़ा बेटा होता है ना जैसे एक परिवार में सारी जिम्मेदारी बड़े बेटे की होती है बिजली का भी लाया तो बड़ा बेटा बरेगा पानी का भी लाया तो बड़ा बेटा बरेगा घर में कोई बिमार हो जाए उसके इलाज की जिम्मेदारी बड़े बेटे की, माबाप को तीर थ्यात्रा करा के लानी है, बड़ा बेटा कराएगा, घर में जितने छोटे बच्चे ओं, सब की पढ़ाई लिखाई की जिम्मेदारी बड़े बेटे की, पिछले पान साल में दिल्ली के हर परिवार का बेटा बनने की कोशिश करी है मैंने, आपके घर के बिजली का बिल हमारी जिम्मेदारी, आपके घर के पानी का बिल हमारी जिम्मेदारी, अपने घर में जितने पुजूर गया हैं, उन सब को तीर थ्यात्रा कराने की कोशिश करी, घर में कोई बिमार हो गया, उसका इलाज कराने की कोशिश करिए घर में जितने बच्चे थे उनकी अच्छी से अच्छी पढ़ाई मिले इसकी सब की कोशिश करिए मैं अपनी तारीफ करूँ अच्छा नहीं लगता आप से पूछना चाहता हूं बिजली 24 घंटे आने लग गई है किस-किस के बिजली के बिलजीर होगा जरा हाथ खड़े कर देना बताओ ग्रेटर के लाश वालों के भी सब के बिजली के बिलजीर होगाए तीन महीने से बावजी के बिलजीर हो आ रहे हैं कह रहे है ऐसा चमतकार पूरी दुनिया में पहली बार हो रहा है 24 घंटे बिजली, फ्री बिजली, पूरी दुनिया में कही नहीं है ऐसे 24 घंटे बिजली, फ्री बिजली अच्छा पिताओ, सकूल ठीक हो गए? सरकारी स्कूल प्राइवेट स्कूलों की भी फीस बढ़ाने नहीं दी गलत तो नहीं क्या रहा अस्पताल ठीक हो गए बहुत सारे काम करें जी पिछले और डेंगू हम सब लोगों ने मिलके डेंगू पर कंट्रोल करा इस बार एक भी मौत नहीं हुई दिल्ली के लोगों पर गरवे मिरको आप सब लोगों पर गरवे मिरको आप लोगों ने करके दिखाया ये दस हफते, दस बजे, दस मिनट तो पांच साल में हमने सब ने मिलके खूब काम करें दिल्ली के दो करोड़ लोगों ने मिलके दिल्ली के कई सारे काम करे अब अगले पांच साल दिल्ली को नेक्स्ट लेवल पे ले जाना है तो मैंने अभी पिछले दिनों दस गारंटी दी है कि वही केजरीवाल की दस गारंटी है अगले पांच साल में पर केजरीवाल आपके भी ना कुछ नहीं है मैं कुछ नहीं हूं मैं बहुत छोटास आदमी हूं मेरी ताकत आप लोग है तो मैं आपके सामने एक एक गारंटी रखूंगा आपसे पूछूंगा भी मैं सही बोल रहा हूं या गलत बोल रहा हूं आप बता देना ये गारंटी सही है की नहीं है पहली चीज यह जो 24 घंटे बिजली जब तक केजरी वाले तब तक ये लागू रहेगी, फ्री बिजली रागू रहेगी, बिजली का बिल जीरो, जब तक ये बीजेपी वाले कह रहे थे कि 30 मार्च को खतम हो जाएगी, 30 मार्च को, मैं जब तक आपके साथ हूँ, जब तक मैं हूँ, तब तक ये बिजल का बिल जीरो रहेगा आपका 200 उनिट बिजली फ्री रहेगे तीसरी चीज अब हमने आपकी जानकारी के लिए बता दू जब हमारी सरकार बनी थी न अठावन प्रतिशत दिल्ली में पाइपलाइन से पानी आता था टूटी से बागी सारी दिल्ली में टैंकरों से पानी जाया पान साल के अंदर बची हुई साथ परसेंट दिल्ली में भी अगले डेड़ दो साल में बिचा देंगे सौ परसेंट दिल्ली में अब टूटी से पानी आया करेगा लेकिन आज भी किसी एरिया में घंटे पर पानी आता है किसी एरिया में दो घंटे आता है किसी में कई कई जगे तो दो दो दिन में एक बार आता है यह साही नहीं है दिली देश की राजधानी है आप दूसरे देश की राजधानीों में जाते हो 24 घंटे पानी आता है मैंने आपके पानी का इंतिजाम कर लिया अगले 5 साल के अंदर आपकी टूटी में 24 घंटे पानी आया करेगा और साफ पानी आया करेगा होना चीए नहीं होना चीए अगले 5 साल का अपना एक ये मिशन है इसको पूरा करेंगे 24 गंटे पानी आएगा, साफ पानी आएगा अगली चीज यमना बड़ी गंदी है साफ करना इसको मिलके करना आपके भी नहीं कर सकता है आप कह रहे हो इसलिए मैं कारिंटी में डाल रहा हूँ मंजूर है ना एक बार आथ खड़े करके कह दो यमना में अच्छा आप में से कितने लोग गंगन आके आए हुए हो काफी लोग गए हैं यहां पर अब आपको यमना में जुरूर ने लाओंगा मैं पान साल अगले चुनाओं के पहले मैं भी आपके साथ चलूँगा यमना में डुपकी लगा के आएंगे इतनी साफ कर देंगे यमना मंजूर है अगली गारेंटी अपने को दिल्ली का ट्रांसपोर्ट ठीक करना है बसो की कमी है उसको पूरा करेंगे 11,000 बसे उतारेंगे मेट्रो को ठीक करेंगे सबका कॉमन कार्ड बनाएंगे और ऐसी विवस्था कर रहे है आदी से ज़्यादा लागू भी हो गई जैसे आप बस पकड़ने जाते हो पता ही नहीं बस कितनी देर में आएगी आएगी नहीं आएगी अब एक एप दे देंगे आपको आपको घर बैठे बताए कि मेरी बस स्टेंड के उपर बस कितनी देर में आएगी आप घर उसी साब से निकलो गए आपको बताए मेरी बस कितनी देर में पहुँचाएगी और लक्शरी बसे भी ला रहे हैं जिनके पास पैसे हैं हम चाहते हैं कि लोग अपने कारें छोड़ छोड़ के बसों में जाएं तो आपके लिए लग्शरी बस लेके आएंगे तो दिल्ली की ट्रांसपोर्ट विवस्था को हम बिल्कुल इंटरनेशनल स्टेंडर का बनाएंगे भ्लानल नहीं बनाना सही चीज़ है रहा है कि अगला प्रूशन कम करना है करना है सारे दुखी है मैं सबसे ज्यादा मेरी खांसी अभी भी आ रहे ही रहे है सबसे ज़्यादा भुक्तव होगी मैं हूँ पल्योशन दूर करना है इसके लिए भी पूरी प्लानिंग हमने की हुई है दिल्ली को साफ करना है दिल्ली बहुत गंदी हो गई है चारों तरफ कूडा खचरा है की नहीं है कई मलबे के धेर हैं कई कूडे के धेर हैं नालियां बह रही हैं सीवर ओवर्फलो कर रहे हैं इसको सबको साफ करना है और हो सकता है जब स्कूल ठीक कर सकते हैं अस्पदाल ठीक कर सकते हैं बिजली ठीक कर सकते हैं तो दिल्ली को साफ भी कर सकते हैं और एक और नई चीज ला रहे हैं इस बार बसों में मार्शल लगा दिया आ लगा रहे हैं। पूरी दिल्ली में स्रीट लाइस लगा रहे हैं। अब हर मौरुले के अंदर हमौर्शल के नुक्तिकरने जा रहे हैं। है। मेरा साथ देना पड़ेगा राकेले कुछ नहीं कर पाऊँगा। आप लोगों ने साथ दिया था तब डेंगू ठीक करा था, अब आप साथ दोगे तब ही आगे बढ़ेगी बात, मैं देख रहा हूँ पिछले कुछ दिनों से, अमित्षा जी आजकल कैम्पेनिंग कर रहे हैं पूरी दिल्ली के अंदर, बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो का जिस तरह से मजाक उड़ा रहे हैं, वो सही नहीं है, जो कुछ हमने करा, आपके साथ मिलके करा, मैंने कुछ नहीं करा, अभी थोड़े दिन पहले वो एक इलाके में गए, बोले दिल्ली में केजरिवाल ने एक भी CCTV कैमरा नहीं लगाया, बोले मैं ढून रहा हूँ, तो जहां से स्टेज से खड़े होके भाशन दे रहे थे, अगले दिन वहां की RWA ने CCTV कैमरे की रेकॉर्डिंग निकाल के उनको बेज दी, बोले जहां भाशन दे रहे थे, उसके उपर ही CCTV लगा हुआ था, हमने नहीं करा, हमने नहीं करा, लोग ने, तो CCTV कैमरे पूरे दिल्ली के अंदर, फिर अगले दिन जब उन्होंने भाशन दिया तो उनको लगा कुछ गलती हो गई, तो अगले दिन ये नहीं बोले, एक भी नहीं लगा, बोले केज दिवाल ने कुछ कैमरे लगाए, मैं उनकी जानकारी के लिए बता दू, दिल्ली में दो लाक कैमरे लग चुक पर मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, दिल्ली तो छोटा सा राज्य है, हमारे पास तो छोटा सा बजट है, आधा राज्य है, हमने दिल्ली में दो लाक कैमरे लगा दिये, पांच साल में आप एक ही कैमरा लगवा देते हैं, कहीं तो लगवा देते हैं, नहीं, गाली आप लगवा दो जी दो चार आप भी लगवा दो अच्छे काम में तो सबको आहूती देनी चीए थोड़ा सा आप भी डाल देते सारा निर्भया फंड तो आप ही के पास पड़ा है दो चार आप भी डाल देते दो चार आप भी लगवा देते उसके बाद पूरी दिली में शिक्षा करांती हो रही है सरकारी स्कूल इतने अच्छे हुगए सरकारी स्कूल शानदार हो गए प्राइवेट स्कूलों की फीस नहीं बढ़ने दी पूरे देश के अंदर चर्चा हो रही है और ये मैंने नहीं किया अपने दिल्ली के लोगों ने किया मैंने क्या किया हमने स्कूलों की बिल्डिंग अच्छी कर दी हमने स्कूलों के अंदर सारी विवस्था कर दी इस साल दिल्ली के सरकारी स्कूलों के नतीजे 96% नतीजे आये 96% और दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों के नतीजे 93% आएं भारत के इतिहास में पहली बार हो रहा है 70 साल में किसी भी राज्य में कि सरकारी स्कूलों के नतीजे प्राइवेट से ज़्यादा अच्छे आ रहे है 96% और आप यूपी में चले जाओ हर्याना चले जाओ बिहार चले जाओ मध्यपरदेश चले जाओ राजस्थान चले जाओ वहां के सरकारी स्कूलों के नतीजे आते है 40%, 42%, 45% और दिल्ली के नतीजे आ रहे 96% ये दिल्ली वालों के 96% नतीजे कैसे आए केजरीवाल ने तो बस विवस्था करी थी हमारे बच्चों ने रात दिन बैट के पढ़ाई करी थी हमारे बच्चों ने महनत करी थी हमारे टीचर्ज ने महनत करी थी पैंसट हजार टीचर हैं हमारे उन्होंने महनत करी थी सोला लाख बच्चे हमारे उन्होंने महनत करी थी उनके माबाप ने महनत करी थी अभी दो दिन पहले अमिद शाजी ने हमारी शिक्षा विवस्था के ओपर प्रश्णचे ने खड़ा किया बोले दिल्ली की पढ़ाई बिल्कुल खराब है बोले दिल्ली के स्कूल बिल्कुल खराब है मैं उनको कहना चाहता हूँ अप मेरे को गाली दे लो केजरी वाल को गाली दे लो आपको केजरी वाल से नफरत है आप आम अदमी पार्टी को गाली दे लो हमारे बच्चों का मनोबल तो मत तोड़ो बच्चों ने बहुत महनत करी है बच्चों के पेरेंट्स ने बहुत महनत करी है बच्चों के टीचर्स ने बहुत महनत करी है उनका अपमान मत करो उनका मजाक मत तोड़ाओ अच्छी राजनीती तो यह होती है हमने हजार स्कूल ठीक करे आप एक स्कूल ठीक कर देते MCD तो आपके पास है MCD के स्कूलों में से एक स्कूल ठीक कर देते आप उसमें तो बड़ अपन उसमें तो अच्छी चीज लेकिन हमारे बच्चों को इस तरह से मैं सोच रहा था TV में जब ये बच्चे बैठके देख रहे होंगे कि उनके ग्रह मंतरी उनका मजाक उड़ा रहे है तो हमारे उन 16 लाख बच्चों के दिल पे क्या गुजर रहे होगे कि हम इतनी मेहनत कर रहे हैं हमने दिल्ली का नाम रोशन करा 96% नतीजे लाए और हमारे साथ इस तरह की बाते हो रहे है यह जो साहीсь नहीं है यह पर बहुत सारे लोग BJP वाले भी होंगे बहुत सारे लोग Congress वाले भी होंगे मैं आप सब को कहना चाहता हूU जो BCP का है वश मही रहना जो Congress का है Congress मही रहना लेकिन इस बार सारे जने मिलके जाड़ू पे वोट दे देना आप पूछो के क्यूं वो इसलिए क्यूंकि बाई साब पिछले पांच साल में बहुत मेहनत करी है बहुत मेहनत करके ये स्कूल अस्पताल ठीक करें है अब अगर आपने किसी और को वोट दे दिया ये स्कूल अस्पताल फेर खराब हो जाएंगे मैं अपने लिए वोट नहीं मांग रहा केज रिवाल को मुख्य मंतरी बनने की कोई इच्छा नहीं है मैं दिल्ली के लिए वोट मांग रहा हूँ मैं अपने बच्चों के भविश्य के लिए वोट मांग रहा हूँ मैं आपके परिवार के लिए वोट मांग रहा हूँ मैं स्कूल और अस्पताल जो अच्छे हुए 70 साल में पहली बार ऐसा हुआ है कि स्कूल और अस्पताल अच्छे हो रहे हैं और इस बार सारे जैने अपने बच्चों के लिए और दिल्ली के लिए वोट दे देना, सारे जैने जाड़ू पे वोट दे देना. कल मैंने देखा, अमिच्छा जी एक किसी भाजपा के कारेकरता के यहां खाना खाने गए थे. बहुत अच्छी बात है, जाना चाहिए अपने कारेकरताओं के लेकिन मैं उनसे पूछना चाहता हूँ आज पांच साल के बाद चुनाओ के पहले आपको अपने कारेकरताओं की याद आई ही? जब आपके भाजपा के कारेकरताओं के स्कूल की फीस बढ़ाई जा रही थी, तब आप कहां थे? तब केजरी वाल करवा रहा था उनकी फीस कम. जब आपके भाजपा के कारे करताओं की बिजली के बिल बढ़ रहे थे तब कहां थे केजली वाल आपके बिजली के बिल कम करवा रहा था जब उत्तर परदेश और हर्याना की सरकारे भाजपा की सरकारे अपने रज्यों के अंदर बिजली के बिल लगातार बढ़ाती जा रही थी दिल्ली के अंदर आपके बिजली के बिल उस टाइम कम होते जा रहे थे लगातार जब पूरे देश के अंदर आप लोगों ने महंगाई करक्थी है पूरे देश के अंदर ऐसा सिस्टम करखाई कि लोगों की लोगों का खर्चा नहीं चल रहा दिल्ली के अंदर लोगों को थोड़ी सी राहत मिल रही है बिजली के बिल जीर हो गए, पानी के बिल जीर हो गए, शिक्षास मुफ्त हो गई, स्वास्त मुफ्त हो गया, दवाईया मुफ्त हो गई, महिलाओं का किराया मुफ्त हो गया, तो दोस्तों अपने को ये जो राजनीती आप लोगों ने शुरू की है, पांच साल पहले आप ने ये राजनिती शुरू करी थी पांच साल पहले आपने एक नए नए पार्टी को वोट दिया था आपको लगा ये इमानदार लड़के हैं नए नए लड़के हैं समघर्शील हैं डरते नहीं हैं कि जी से इनको एक मौका मिलना चाहिए आपने दोनों पार्टीओं को एक को मौका आया है देश की राजनिती बदलने का इस बार काम के उपर वोट पढ़ना चाहिए धरम और जाती के उपर वोट नहीं पढ़ना चाहिए मैं आपसे पूछना चाहता हूँ सतर साल में मेरे तो इतनी उमर नहीं है या बहुत सारे एक्सपिरियंस्ट लोग बैठी हैं सतर साल में भाई साब याद करके बता दो भारत के इतिहास में किसी राज्य में कभी किसी पार्टी ने इस बात के वोट मांगे हो कि हमने स्कूल अच्छे कर दिये इसलिए वोट दे दो बताओ जी कभी किसी ने मांगे पूरे भारत के 70 साल के दियास में किसी पार्टी ने काओ जी हमने अस्पताल अच्छे कर दिये इसलिए वोड़ दे दो हम लोग हमेशा सोचा करते थे ना यार ये सरकारे बनती है कुछ हमारे काम तो होती नहीं एक बार ये एक बार वो एक बार ये एक बार वो यूँ चलता रहता था पहली बार एक सरकार आई है, आपके अपनी सरकार आई है, इमानदार सरकार आई है जो आपके स्कूल अच्छे कर रही है, आपके अस्पताल अच्छे कर रही है, आपके बिजली अच्छी कर रही है, आपके सीसी टीवी कैमरे लगा रही है का डेंगू ठीक कर रही है इतने सारे काम कर रही है इस बार सारे जने मिलके एक बार फिर से अपने को राजनीती बदलने का मौका आया है आठ तारिक को चनावें आठ तारिक को इस बार सारे जने जाना और जाडू पे इतना बटन दवाना इतना बटन दवाना इतना बटन दवाना बटन ही खराब हो जाए भारत मता की